So good morning guys, आज SSC CGL 2019 की केस की अपडेट ये है कि आज ही इसकी Hearing है 15 मार्च को। पिछली बार 10 मार्च को लास्ट Hearing हुई थी, उसके बाद ये डाउट आ रहा था कि 15 को होनी है कि 29 को होनी है। ठीक है, ये बहुत अफवाह उड़ रही थी कि 29 को होगी, बट करेक्ट डेट 15 मार्च ही है। आज ही आपकी Hearing होनी है। और अगर मैं बताऊं कि कब तक अपडेट आ जाएगी, Hearing में क्या हुआ, तो एक बजे के आसपास या तो आ जाएगी या तो दो बजे के आसपास आएगी। एक से दो फिर लंच होता है, तो इस बीच नहीं आएगी, या तो एक बजे से पहले ही आ जाएगी। प्रोबेबिलिटी ज़्यादा ये है कि एक बजे से पहले ही आ जाएगी। ठीक है, वो क्यों है मैं अभी थोड़ी देर में बताऊँगा। सबसे पहले ये देख लीजिए कि ये वाला केस है अपना, ठीक है, 925/2021। ये पार्ट हर्ड मैटर्स में डाल दिया गया है। पार्ट हर्ड मैटर्स का मतलब होता है कि एक पार्टी की सुनवाई दे जा चुकी है, जजेस ने सुन ली है, अब उन्हें उनकी तरफ से कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू नहीं सुनना है, और दूसरी तरफ के पॉइंट ऑफ व्यू वो आज सुनेंगे और फिर उसके बाद एक डिसीजन पे पहुंचेंगे। तो ये जो पहली पार्टी थी ये थे सुशील गौड़, ठीक है, इनकी तरफ के जो लॉयर हैं वो गौरव गुप्ता हैं। इन्होंने अपनी सारी दलीलें दे चुके हैं। और एसएससी की तरफ के जो वकील हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे सबसे लास्ट में अगर देखें तो यह वाला केस है अपना 925/2021। इसमें एसएससी की तरफ के जो वकील हैं वो हैं एस एन वर्मा और ज्ञानेंद्र सिंह। तो ये लोग आज अपनी दलीलें देंगे और जैसा भी होता है मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो पॉजिटिव नोट पे आज यही लग रहा है कि 90% चांस है कि आज केस क्लोज हो जाना चाहिए, डिस्पोज ऑफ हो जाना चाहिए, क्योंकि इसके बाद अब क्या क्यों टलना है या क्यों टलेगा case, I don't know, I don't have any idea. वो हम लोग को एक बजे के आसपास पता चलेगा और जो भी पता चलेगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। So all the best 2019 candidates जिनके जितने भी हैं जो मेरिट होल्डर्स हैं उन सबको मेरी तरफ से all the best and I hope आपका रिजल्ट जल्दी से जल्दी आ जाए।